सभी मित्रों को नमस्कार, एक बार सभी का पुनः स्वागत है साथियों RAITHAN यूट्यूब चैनल पर। देखिए, हम लोग यहाँ बात करने जा रहे हैं कि आपके राजस्थान के संत, आपने कहा राजस्थान के संत पढ़ाइए, तो राजस्थान के संत ही मैं आगे बढ़ा रहा हूं साथियों। आपको पिछले एंटीबायोटिक में मैंने आपको दादू दयाल जी दिया और मैं यहाँ पे आप लोगों को तीन महिला संत अलवर की यानी मेवात की और दो पुरुष संत साथियों, पांच लोक संत आपको यह छोटा सा दो मिनट के पार्ट में आपको पढ़ाने जा रहा हूं। सभी मित्र चैनल को सब्सक्राइब करें। PDF RAITHAN के टेलीग्राम आप सर्च करेंगे साथियों तो वहां से आप लोग टेलीग्राम आप लोग ज्वाइन करके वहां से आप लोग PDF प्राप्त करें साथियों। तो स्वागत आप सभी का इस क्लास में, और जो साथी नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करके साथियों हमें हौसला प्रदान करें और आप एक अच्छे प्लेटफॉर्म का चयन करें साथियों, जहां समय और समझ दोनों के आप लोगों के साथियों फायदा मिल रहा है, समय की बचत होती है और ज्यादा आपके समझ विकसित हो रही है। देखिए, अलवर के हम लालदास जी की बात करें मित्रों, अलवर के जो लालदास हैं इनके बारे में दो मिनट कहानी सुन लें कि इनके मां का नाम समदा था और पिता का नाम चांदमल था। और मित्रों इनके द्वारा जो संप्रदाय, याद नहीं करना, याद में करवाऊंगा, इनके द्वारा जिस संप्रदाय की स्थापना की उस संप्रदाय का नाम है लालदासी, ठीक है। और इनके गुरु का नाम क्या है? गदन चिश्ती, ठीक है। इतना ध्यान रखेंगे आप लोग। तो मैं क्या कहूं, देखो, समदा को चांद जैसा लाल मिला तो गदगद हो गई। समदा मां को चांद जैसा लाल मिला तो गदगद हो गई। समदा मतलब मां का नाम, पिता का नाम चांदमल। समदा को चांद जैसा लाल मिला तो मां का नाम समदा, पिता का नाम चांदमल। और हम लोग बात करें जिसके द्वारा संप्रदाय की स्थापना की गई वे लालदासी संप्रदाय हो गए साथियों। और गुरु का नाम क्या हो गया? गदन चिश्ती। तो क्या कहा मैंने, समदा को चांद जैसा लाल मिला तो गदगद हो गई। समदा को चांद जैसा लाल मिला तो गदगद हो गई। समदा को चांद जैसा लाल मिला तो गदगद हो गई। समदा को चांद जैसा लाल मिला तो गदगद हो गई। इनका अभिवादन वाक्य साथियों जयराम है। और वाकई में ये आपके मेव जाति से थे। दो बातें इंपॉर्टेंट है साथियों। नंबर एक, ये आपके किस जाति से थे? मेव जाति से, ये ध्यान रखें। और ये साथियों एक लकड़हारा परिवार था, ये ध्यान रखें, लकड़हारा परिवार से थे साथियों। और यहाँ इंपॉर्टेंट बात है, इनका जो जन्म हुआ ना, जन्म कई बार जन्म पूछा गया है और वहां स्टूडेंट ने मात खाई है। इनका जन्म हुआ है ना साथियों, वे ध्यान रखना धूलीधो गांव में हुआ है। कौन से गांव में हुआ है? धूलीधू गांव में हुआ है, ये भी ध्यान रखें आप लोग। तो जन्म कहां हुआ है? धूलीधू गांव में। तो मेवात जाति में लकड़हारे साथियों और धूलीधू गांव में इनका जन्म हुआ है। देखिए ध्यान रखें, समाधि शेरपुरा अलवर में है साथियों और इनका निधन हुआ नंगला जहाज भरत में। जी हां, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, धूलीधू गांव में, धूली धू गांव में। ये सुपरफास्ट सीरीज है इसलिए हमें बहुत कम ले रहा हूं, ध्यान रखना इस चीज का। कभी बच्चे कहते हैं गुरु थोड़ा स्लो, स्लो वाली क्लास नहीं है साथियों, ज्ञानवर्धक क्लास है, समय की बचत है, समझाने का तरीका मेरा वही है, ठीक है। अब निन्यानवे से एक कहे गुरु जी सिलो, तो निन्यानवे के एक की वजह सिलो नहीं कर सकते, एक को अपना साथियों थोड़ा विचार चेंज करना चाहिए और निन्यानवे का साथ देना चाहिए ताकि पूरा सौ हो जाए। तो दोनों बातें ध्यान रखें। गुरु का नाम गदन, ये तो हो गया। अब देखो धूलीधू गांव में साथियों पैदा हुए अलवर में, नंगला जहाज भरतपुर में क्या हुआ, निधन हुआ, और समाधि कहाँ है, शेरपुरा अलवर में। ध्यान रखें साथियों, एक परीक्षा होती है, कोई कहता है भाई मैं तो इस संप्रदाय में साथियों मैं शिक्षित होना चाहता हूं, दीक्षित होना चाहता हूं, तो कहेंगे भाई ऐसा तेरा काला मुंह कर दें, बोले कर दो, बोले गदमर बिठा दें, बोले बिठा दो, बोले तेरी कोचिंग के सामने घुमा दें, बोल नहीं गुरुजी वहां तो दीदियां है, समझ गए आप लोग। तो कहने का मतलब कि वहां अभी है, है लगाव है दुनिया से, तो इसलिए कहते हैं भाई तू परीक्षा में फेल हो गया। तो कभी आपसे पूछे काला मुंह, गधे पर बिठाना, ठीक है, और <laughs> तो ऐसी परीक्षा कौन संप्रदाय में है? लालदासी संप्रदाय में साथियों। और ध्यान रखें इन्होंने भविष्यवाणी की थी कि शाहजहां के पुत्रों में उत्तराधिकार संघर्ष होगा, जो संघर्ष जीतेगा औरंगजेब दारा शिकोह वे राजा बनेगा साथियों। इनके पुत्र हैं पहाड़ा और कुतुब, तो कुतुब को मियां साहब के नाम से भी जाना जाता है। तो अभी हमने पढ़ा है लालदास, अब लालदास जी ग्रंथ है साथियों, तो वहां कोई दिक्कत है नहीं। लालदास री चेतावनी नामक इनका ग्रंथ है साथियों। इधर देखिए चरणदास जी, चरणदास जी के पिता का बचपन नाम रणजीत सिंह है, मां का नाम कुंजोबाई है, संप्रदाय चरणदासी और पिता का नाम मुरलीधर है। रणजीत सिंह मां कुंजोबाई के चरणों में मुरली बजा रहा है साथियों। क्या कहा मैंने? रणजीत सिंह मां कुंजोबाई के चरणों में मुरली बजा रहा है। क्या कहा मैंने? रणजीत सिंह मां कुंजोबाई के चरणों में मुरली बजा रहा है। क्या कहा मैंने? रणजीत सिंह मां कुंजोबाई के चरणों में मुरली बजा रहा है। फिर देखिए याद करने का तरीका देखिए साथियों, शब्दों का जमाव देखिए, बस यही प्यार प्रेम प्राप्त कर रहा हूं साथियों आप लोगों का। मां सरस्वती को धन्यवाद आप भी दें मैं भी दूं। देखिए फिर से साथियों मैं निवेदित कर देता हूं, रणजीत सिंह मां कुंजोबाई के चरणों में मुरली बजा रहा है। रणजीत सिंह मां कुंजोबाई के चरणों में मुरली बजा रहा है। बचपन का नाम क्या हो गया मित्रों? रणजीत सिंह। मां का नाम क्या हो गया? कुंजोबाई। और नाम क्या हो गया? चरणदासी संप्रदाय की स्थापना की। और पिता का नाम मुरलीधर। और ग्रंथ कौन से हैं? देखो जब मां के चरणों में मुरली बजाएगा तो क्या कहेंगे? ब्रह्म ज्ञान के भक्ति सागर में डूबकर ज्ञान का सौहृदय कर रहा है। क्या कहा मैंने? ब्रह्म ज्ञान के भक्ति सागर में डूबकर ज्ञान का सूर्योदय कर रहा है। क्या कहा मैंने? ब्रह्म ज्ञान के भक्ति सागर में डूबकर ज्ञान का सूर्योदय कर रहा है। इस तरीके से इनके ग्रंथ ध्यान रखेंगे। आपसे पूछ सकता है कि निम्न से कौन सा ग्रंथ है चरणदास जी का नहीं है, तो क्या कहा? रणजीत सिंह मां कुंजोबाई के चरणों में मुरली बजा रहा है, ब्रह्म ज्ञान के भक्ति सागर में डूबकर ज्ञान का सूर्योदय कर रहा है। साथी शायद मुझे ऐसा लगा कि कुछ समय के लिए साथियों कुछ आवाज में डिस्टर्ब हो गई थी, वापस मैं इसको रिपीट करता हूं कि डेरा गांव अलवर में पैदा हुए थे। कौन से गांव में? डेरा गांव अलवर में पैदा हुए। बसंत पंचमी को मेला लगता है। सत्रह में नादिर शाह के आक्रमण की भविष्यवाणी की और ब्रह्म ज्ञान के भक्ति सागर में डूबकर ज्ञान का सूर्योदय कर गए, ब्रह्म ज्ञान के भक्ति सागर में डूबकर ज्ञान का सूर्योदय कर गए। साथियों, चाहे आप दया भाई की बात करें, चाहे सहजो भाई की बात करें, चाहे समने भाई की बात करें, चाहे चरणदास जी की बात करें, चाहे लालदास जी की बात करें, इन्होंने जो उपदेश दिए हैं वे दिए हैं मेवाती में। तो इसके उपदेशों के साथियों भाषा कौन सी है? मेवाती। ये लोग मेवात के रहने वाले थे, मेव जाति यहां निवास करती है, वे हिंदू जिन्होंने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया, लेकिन आज भी उनके रीति रिवाज हिंदुओं से मिलते जुलते हैं, उन्हें साथियों हम लोग मेवात कहते हैं। क्या कहते हैं? मेवात कहते हैं उन्हें। और ठीक है, मेव कहते हैं, और मेव लोग जहां निवास करते हैं उस इलाके को मेवात कहते हैं, और मेवात में जो बोली बोली जाती है उसे मेवाती कहते हैं। और वे इलाका कौन सा है? अलवर भरतपुर वाला, ध्यान रखें आप लोग। दयाबाई सहजो भाई के गुरु पूछे गए हैं, ये ध्यान रखें। तो दयाबाई ने साथियों और सहजो भाई दोनों के गुरु कौन है, ये ध्यान रखना, चरणदास जी हैं। और दोनों के ग्रंथ आपसे पूछे जाएंगे। पहले बता दूं, दया वही करेगा, दया का बोध उसे है जो विनय का मालिक हो। दया बोध विनय मलिका, दया का बोध उसे ही होगा जो विनय का मालिक होगा। दया मतलब दया भाई। सहजो भाई सहज प्रकाश में सोलह तिथि की शब्दवाणी लिखती है। क्या कहा मैंने? सहजो भाई सहज प्रकाश में सोलह तिथि की शब्दवाणी लिखती है। सहजो भाई सहज प्रकाश में सोलह तिथि की शब्दवाणी लिखती है। सहजो भाई सहज प्रकाश में सोलह तिथि की शब्दवाणी लिखती है। सहजो भाई सहज प्रकाश में सोलह तिथि की शब्दवाणी लिखती है। साथियों देखिए, राजस्थान की राधा हम कहते हैं मीरा को, और मीरा जैसी जिस इलाके में भक्ति की है साथियों, उन्हें हम उस इलाके की मीरा कहते हैं। बागड़ प्रदेश की मीरा गौरी बाई को कहते हैं। इसी प्रकार से मत्स्य प्रदेश की मीरा हम समना बाई को कहते हैं, मत्स्य प्रदेश की समना बाई कहते हैं। तो ये मेवात के लोक संत थे, ये अलवर के लोक संत थे साथियों, जो मैंने आपको समझाया है। चैनल को सब्सक्राइब करना, घंटी निशान दबा देना, और ये सुंदर सुंदर PDF RAITHAN के टेलीग्राम पे पड़ी हुई है, आप इसे ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो। ये छोटी छोटी PDF है साथियों, आप निकलवाएंगे, आपको ज्यादा पैसा लगे तो आप वहां यहां से मंगवा सकते हो। आप प्रिंट निकलवा लेना एक साथ, आपके पास टेबल पर होनी चाहिए। आपको शानदार स्कोर दूंगा राजस्थान जीके में, ये मेरा वादा है। आप सभी को राम राम, धन्यवाद।